तो guys finally Apache R T R three hundred ten launch हो चुकी है और लिटरली इस बाइक के अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स आए हैं जो कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि कुछ सुपर बाइक्स में भी ऐसे फीचर्स नहीं आते हैं जो कि बहुत शानदार है। जैसे कि इस बाइक के अंदर आया है क्विक शिफ्टर, इस बाइक के अंदर आया है कूलिंग सीट्स, यहाँ पर क्रूज कंट्रोल भी आपको देखने को मिलता है और बहुत ही अमेजिंग यहाँ पर लुक देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से बाइक आती है कंप्लीट एलईडी हेडलाइट क्लस्टर के साथ and this is a pure naked street bike, बहुत ही पावरफुल स्मार्ट एक्स कनेक्ट के साथ आती है। अभी मैं फीचर्स आपको एक एक करके बताऊंगा, प्राइस भी बताऊंगा हर एक वेरिएंट की। सो बहुत ही शानदार यहाँ पर प्राइस पॉइंट पे बाइक लॉन्च की गई है एंड लिटरली जो फीचर्स हैं वो अगर आप अभी देखोगे तो आपका बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि क्या ही कमाल कर दिया गया है यहाँ पर टीवीएस के द्वारा। इतनी एक कमाल की परफॉर्मेंस ओरिएंटेड और पूरी टेक लोडेड बाइक है, इतने ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक फीचर्स आपको बाइक के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, यहाँ पर ब्लूटूथ को आप बाइक के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन सिस्टम देखने को मिलता है। ओवरऑल एक प्रॉपर रेसिंग यहाँ पर नेकेड स्ट्रीट बाइक देखने को मिलती है। प्राइस स्टार्ट होता है two lakh forty two thousand nine hundred ninety से, फिर आता है second price two lakh fifty seven thousand nine hundred ninety का, फिर आता है top of the line model two lakh sixty three thousand nine hundred ninety पे। इस पे आप तीन मोड्स ऐड करा सकते हो और साथ में यहाँ पर जो इंजन आपको देखने को मिलता है 313 सीसी वाला देखने को मिलता है, अपाचे आर आर 310 वाला, वो सेम ही इंजन है। यहाँ पर पावर आउटपुट भी आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलती है। यहाँ पर पावर आउटपुट में कोई भी चेंज नहीं है इंजन की अगर मैं बात करूँ। साथ में यहाँ पर अगर हम बात करें T F T instrument cluster के बारे में तो कंप्लीट कलर्ड है, फाइव इंचेस की मल्टीवे कनेक्टिविटी के साथ। यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी जो एक राइडर को चाहिए होती है बाइक चलाते समय। एंड इस बाइक के अंदर आपको बहुत सारे और एडिशनल फीचर्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक्स कनेक्ट आता है, यहाँ पर आप जो है हर एक चीज़ हर एक इन्फॉर्मेशन जो है इस डिस्प्ले के अंदर टॉगल कर सकते हैं टॉगल बटन से, जो कि हैंडल बार्स पे लेफ्ट साइड में दिए गए हैं। And overall T F T instrument cluster बहुत ही अमेजिंग लुक के साथ यहाँ पर आपको बाइक के अंदर देखने को मिलती है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बटन आपको देखने को मिलेंगे लेफ्ट साइड में, जिससे आप जो कंट्रोल कर सकते हैं इस डिस्प्ले के अंदर एंड ओवरऑल कोई भी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं जो आपको चाहिए हो इस बाइक में राइड करते समय। एंड ओवरऑल यहाँ पर हम बात करें तो इस बाइक के अंदर आता है क्रूज कंट्रोल, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही क्रेजी फीचर, साथ में एडजस्टेबल लीवर्स आपको देखने को मिलते हैं। एंड इस बाइक के अंदर और भी कमाल के फीचर्स आते हैं जो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर अगर हम बात करें Apache R T R three hundred ten के बारे में तो ओवरऑल इस बाइक के अंदर आपको देखने को मिलती है कूलिंग और हीटिंग सीट्स। कूलिंग सीट मतलब ये जो सीट है ये ठंडी हो करेगी नीचे से, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही शानदार क्लाइमेट कंट्रोल सीट है। एंड फ्यूचरिस्टिक जो है यहाँ पर आपको फीचर देखने को मिलता है, बहुत ही अमेजिंग। ये तो मुझे लगता है कुछ ही सुपर बाइक्स में आपको देखने को मिलता है ये वाला फीचर। एंड टीवीएस ने तो लिटरली यहाँ पर बहुत ही अच्छा काम कर दिया गया है इन सब फीचर्स को यहाँ पर लोड करके। प्राइस डेफिनेटली बहुत ही यहाँ पर प्रॉमिसिंग रखी है इन सब फीचर्स के साथ। एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्लाइमेट कंट्रोल सीट्स आपको बाइक के अंदर देखने को मिलती है, जो कि मेरे हिसाब से इंडियन मार्केट के लिए तो बहुत अच्छा है बिकॉज कूलिंग सीट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पर because of the hot and humid climate. And यहाँ पर अगर हम बात करें तो इस बाइक के अंदर जो है आपको देखने को मिलता है tyre pressure monitoring system T P M S and overall जो कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है बिकॉज बार बार हमें क्या है हवा चेक कराने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हैं टी पी एम एस आपको देखने को मिलता है एंड साथ में और भी सारी इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हैं ब्लूटूथ के थ्रू जब आप यहाँ पर फ़ोन को बाइक के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एंड ओवरऑल कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए हो यहाँ पर बाइक की डायनामिक्स की एंड ओवरऑल कोई भी सर्विस की, तो आपको यहाँ पर आपको फ़ोन के अंदर ही देखने को मिल जाएंगी। एडजस्टेबल यहाँ पर सस्पेंशन सिस्टम देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं फ्रंट जो है वो कंप्लीटली एडजस्टेबल है। ओवरऑल यहाँ पर फ्रंट और रियर दोनों ही एडजस्टेबल आते हैं, जो कि बहुत अच्छा है। यहाँ पर रेडियल टायर्स देखने को मिलते हैं डुअल कंपाउंड वाले। एंड जो बाइक है लिटरली कमाल कर दिया है यहाँ पर टी वी एस ने, इतना ज़्यादा एक शानदार जो है प्रोडक्ट लॉन्च किया है Apache R T R three hundred ten. And overall जो लुक आता है, फील आता है बाइक का, वो बहुत अच्छा है। एंड यहाँ पर ओवरऑल कलर्स बहुत अच्छे हैं, ब्लैक, येलो, ब्लू। एंड यहाँ पर जो है आप किट्स भी लगवा सकते हैं इस बाइक के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा एड ऑन अच्छे होंगे। आपको कैसी लगी Apache R T R three hundred ten comment section में बिल्कुल बताइएगा। एंड आपके क्या थॉट्स हैं इस बाइक के बारे में ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करेगा, शेयर करेगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। डेफिनेटली बहुत ही जल्दी आपके लिए एक राइड रिव्यू लेके आएंगे इस बाइक का, जैसे ही हैंड्स ऑन हमें यहाँ पर अवेलेबल होगा। And overall literally I am really impressed by the overall quality and overall the feel of the bike जो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। आपका क्या मानना है कि आप लेंगे कि नहीं लेंगे अगर आप एक अच्छी बाइक ढूंढ रहे हैं अपने इंडियन मार्केट में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then be happy and ride safe, bye bye.